घुटना, कंधा या कमर, चाहे जैसा हो दर्द, Dr. Ortho आपको देता है दर्द से पूरी आजादी, एक भरपूर जिंदगी।
ट्विटर पर सौ रुपए में पेट्रोल के मीम धड़ाधड़ शेयर किए जा रहे हैं। सरकार समर्थक लोग इसे भी देश हित में बता रहे हैं। ऐसे में BJP कह रही है कि अगर पिछली सरकारों ने Oil Bond का पैसा भरा होता तो इतनी टेंशन नहीं होती। उनका यह भी कहना है कि वो सारा पैसा चुकाने के चक्कर में ही तेल महंगा हो गया है। क्या ये बात सच है? ये Oil Bond क्या है जिस पर इतनी मारामारी है? आइए ये सब जानते हैं तफसील से। देश में तेल की कीमतों के रिकॉर्ड पर पहुंचने के बीच पीएम नरेंद्र मोदी ने 17 फरवरी को कहा था कि अगर पिछली सरकारों ने भारत की ऊर्जा आयात पर निर्भरता को कम करने पर गौर किया होता तो आज मध्यम वर्ग पर इतना बोझ नहीं पड़ता। तमिलनाडु में ऑयल एंड गैस प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन करने के लिए आयोजित एक ऑनलाइन कार्यक्रम में प्रधानमंत्री ने कहा, क्या भारत जैसे एक विविध और सक्षम देश को एनर्जी इंपोर्ट पर निर्भर होना चाहिए? मैं किसी की आलोचना नहीं करना चाहता, लेकिन मैं चाहता हूं कि अगर हमने इस मसले पर पहले फोकस किया होता तो हमारे मध्यम वर्ग को बोझ नहीं सहना पड़ता। इससे पहले 10 फरवरी को BJP के ट्विटर हैंडल से भी तेल के दाम बढ़ने के लिए Manmohan Singh सरकार को जिम्मेदार बताते हुए एक ट्वीट किया गया था। इसका मजमून कुछ ऐसा था। अर्थशास्त्री प्रधानमंत्री Manmohan Singh ने पेट्रोलियम की कीमत पर क्या कहा और किया था? उन्होंने कहा था कि पैसा पेड़ों पर नहीं उगता और 1.3 लाख करोड़ रुपए का Oil Bond का बिल बिना भरे ही चले गए। मोदी सरकार ने वो सारे बिल ब्याज के साथ भरे, हमें अपने बच्चों पर बोझ नहीं डालना है। ये Oil Bond का क्या चक्कर है? इस ट्वीट में बाकी बातों के अलावा Oil Bond का भी जिक्र है। आखिर ये किसका बही खाता है जिसे मोदी जी को सेटल करना पड़ा है? तो आइए पहले थोड़ा Oil Bond के बारे में भी जान लेते हैं। बॉन्ड का मतलब एक तय वक्त पर पैसा चुकता करने का भरोसा है। आप इसे एक किस्से से समझिए। लल्लन सिंह है। लल्लन सिंह को अपने बेटे की शादी के लिए अपने दोस्त पुत्तन सिंह के यहाँ से सामान खरीदना है। लल्लन सिंह के पास पैसे हैं नहीं, लेकिन उनको लगता है कि कमाऊ पूत कमाकर अगले पांच साल में घर भर देगा। वे पुत्तन सिंह के पास जाते हैं और कहते हैं कि पुत्तन भाई पांच लाख रुपए का सामान दे दो, लेकिन उस सामान की मैं अभी नकद पेमेंट नहीं कर सकता। इसके बदले एक लेटर पर लिखकर दे देता हूं कि आपको पांच साल बाद साढ़े पांच लाख रुपए दे दूंगा। इस बीच हर साल आप मेरी किराने की दुकान से दस हजार का सामान भी मुफ्त में ले लेना। इस तरह से लल्लन सिंह ने दोस्त पुत्तन सिंह को पांच लाख रुपए का बॉन्ड पांच साल की अवधि के लिए दे दिया। सरकार यही लल्लन सिंह है। भारत सरकार ने भी साल 2005 में लल्लन सिंह वाला फंडा अपनाया। रिजर्व बैंक के नियमों के अनुसार सरकार कंपनियों को भी स्पेशल बॉन्ड इशू कर सकती है। मतलब अगर सरकार चाहे तो नकद पेमेंट की जगह पर किसी कंपनी को बॉन्ड में पेमेंट कर सकती है।
इससे सरकार को फायदा ये होगा कि उसे अपनी जेब से कैश नहीं देना होगा। इससे राजकोषीय घाटा भी कंट्रोल रहेगा। मतलब सरकार की देनदारी और कमाई का रजिस्टर साफ सुथरा दिखेगा। इसका एक राजनीतिक फायदा ये भी था कि अभी काम चल रहा है, बाद में सरकार रहे ना रहे, जो सरकार आएगी वो देखेगी। सरकार ने Oil Bond को साल 2005 में शुरू किया। उसने ऑयल मार्केट कंपनियों यानी कि ओएमसी को बॉन्ड के तौर पर भुगतान करना शुरू किया। इन बॉन्ड्स को एक निश्चित अवधि के लिए इशू किया गया था। ऑयल कंपनियों को इस बात की आज़ादी दी थी कि वे अवधि के बीच इन बॉन्ड्स के बैंक, इंश्योरेंस कंपनियों आदि को बेच सकती हैं। इससे ज़रूरत पड़ने पर वह भी अपनी आर्थिक परेशानी से निपट सकेंगी। ये वो वक्त था जब ऑयल पर सब्सिडी मिलती थी। मतलब इंटरनेशनल मार्केट में रेट कुछ भी हो, सरकार अपने हिसाब से रेट कंट्रोल करती थी। कच्चे तेल के मामले में फ्यूचर प्राइस और करंट प्राइस लगभग एक ही है। कैसे, ये हम आगे समझेंगे। तेल कंपनियों को जेब से कैश ना देना पड़े इसलिए Oil Bond की शुरुआत की गई। सरकार ने 2005 से लेकर 2009 के बीच 4 लाख करोड़ रुपए के ऐसे ही Oil Bond इशू किए। इस बीच 2008 में वैश्विक मंदी आ गई। ऑयल मार्केट कंपनियों की हालत भी खराब हो गई। कंपनियां सरकार के पास पहुंची और कहा कि हमारे पास कैश है ही नहीं, यही हाल रहा तो कंपनियां बंद हो जाएंगी। सरकार की खुद की ऑयल कंपनियां खतरे में आ गईं। ऐसे में सरकार ने 2010 में बॉन्ड से पेमेंट करने का सिस्टम बंद करके कैश पेमेंट का सिस्टम फिर से शुरू कर दिया। जून 2010 में पेट्रोल के दामों को डीरेगुलेट कर दिया गया। मतलब सरकार ने कहा कि जैसा मार्केट में कच्चे तेल का दाम होगा उस हिसाब से ही दाम भारत में भी बढ़ेगा घटेगा। अक्टूबर 2014 में डीजल पर भी यही व्यवस्था लागू कर दी गई। साल 2017 में वर्तमान में चलने वाले Dynamic Fuel Price System को लाया गया। इसमें दुनिया भर की मार्केट के हिसाब से तेल की कीमतों में रोज उतार चढ़ाव आने लगा। अब जानते हैं कि मोदी सरकार की टेंशन क्या है। जो बॉन्ड 2005 से 2009 के दौरान इशू किए गए थे वो 2022 से 2026 के बीच मैच्योर हो रहे हैं। इनकी कीमत तकरीबन 1,30,000 करोड़ रुपए है। मतलब अब लल्लन सिंह के पेमेंट करने का वक्त आ रहा है। इसमें से भी ज्यादातर बॉन्ड 2022 में ही मैच्योर हो रहे हैं। अब तक मोदी सरकार ने कितना चुकाया? मोदी सरकार को अपने पहले कार्यकाल यानी मई 2014 से 2019 के बीच दो बार बॉन्ड की रकम भरने की नौबत आई है। ये दोनों ही सेट 2015 में मैच्योर हुए थे। इनकी कीमत थी 3500 करोड़ रुपए। ये बात सरकार ने राज्यसभा में बताई भी थी। इस देनदारी को 2019-20 की Budget रसीद में देखा भी जा सकता है। 2019 में जब मोदी सरकार आई तब देनदारी 1,34,423 करोड़ रुपए थी, जो अब 1,30,923 रह गई है। इससे साफ पता चलता है कि NDA सरकार ने 3500 करोड़ रुपए और ब्याज का भुगतान किया है।
Budget डॉक्यूमेंट के अनुसार 2019 से 2024 के बीच मोदी सरकार पर Oil Bond की इकतालीस हजार एक सौ पचास करोड़ रुपए की देनदारी बनती है। हालांकि इस देनदारी से जुड़ा कोई भी बॉन्ड अभी मैच्योर नहीं हुआ है। साल 2021 में मोदी सरकार पर 10,000 करोड़ रुपए के दो Oil Bond की देनदारी है, इसे अभी भरा नहीं गया है और पाँच पाँच हजार करोड़ के Oil Bond इस साल 16 अक्टूबर और 28 नवंबर को मैच्योर होंगे। इसके बाद अगला Oil Bond 10 नवंबर 2023 को मैच्योर होगा। इसके लिए सरकार को 22,000 करोड़ रुपए और ब्याज भरना होगा। तो इस हिसाब से जिन 1.3 लाख करोड़ रुपए के बॉन्ड की देनदारी की बात हो रही है वह सही है, लेकिन इसे मोदी सरकार ने भर दिया है ये गलत है। मोदी सरकार ने अपने कार्यकाल में सिर्फ 3500 करोड़ रुपए के बॉन्ड भरे हैं। कुल जमा बात बस इतनी सी है कि सरकारें अपने बही खाते को साफ रखने के लिए आंकड़ों की बाजीगरी करती हैं। इस बाजीगरी का एक नमूना बॉन्ड भी है। ये हींग लगे ना फिटकरी, रंग भी चोखा होए फंडे पर काम करता है। इसी तरह की एक खबर कुछ दिन पहले आई थी। खबर ये थी कि सरकार Punjab & Sindh bank का रिकैपिटलाइजेशन करेगी, मतलब उसे वेंटिलेटर लगाकर जिंदा करेगी। इसके लिए सरकार RBI यानी Reserve Bank of India के जरिए 5,500 करोड़ रुपए के जीरो कूपन बॉन्ड इशू करेगी। कुछ एक्सपर्ट्स इसे मास्टर स्ट्रोक तो कुछ मरीचिका बता रहे हैं। आपके लिए खबर लिखी है हमारे साथी अमित ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।